नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। 22 जनवरी, जिसकी प्रतीक्षा न केवल देश कर रहा है बल्कि विदेशों में भी जहां-जहां राम भक्त बसे हुए हैं, रहते हैं, जो भारत की पहचान के रूप में या भगवान राम की संतान के रूप में वहाँ पताका फहरा रहे हैं, किसी न किसी पद पर, किसी न किसी रूप में, किसी न किसी संस्थान में, उनके लिए भी ये एक गौरव का दिवस है। और सब इसकी पता नहीं कब से प्रतीक्षा कर रहे थे, दशकों से, सदियों से, कई पीढ़ियां चली गई संघर्ष करते हुए, बलिदान देते हुए, असंख्य, बल्कि मैं तो कहूँगा हजारों लाखों लोग 70 बार प्रयास हुए हैं, 70 से भी अधिक बार, 77 बार, जब अलग-अलग आंदोलनों को बहुत निर्ममता के साथ कुचला गया है, दबाया गया है, लोगों को मारा गया है, और तब जाकर के अब ये एक दिन आया है जिसको लेकर के एक उल्लास का वातावरण है, एक उत्साह का वातावरण है, लोगों की आंखें नम हैं। अब कल जब रामलला की प्रतिमा जो गर्भगृह में स्थापित की गई है और जिसकी प्राण प्रतिष्ठा होनी है, उसकी तस्वीरें जब सामने आई तो बहुतों की आंखें डबडबा गई। ये विश्वास है श्री राम के प्रति, उनके सिद्धांतों के प्रति, उनकी विचारधारा के प्रति, उनके मर्यादित आचरण के प्रति। और ये सब बातें हम तब कर रहे हैं जब हम जिनको हम अपना लीडर मानने की भूल करते हैं, वो अमर्यादित आचरण करते हैं, दूसरों के प्रति बहुत ही असम्मानजनक भाषा का प्रयोग करते हैं, जो सारी हदें लांघ जाते हैं, राष्ट्र हित को ताक पर रख देते हैं। हम ऐसे अवसर पर इस दिन की प्रतीक्षा कर रहे हैं जब फिर से हमारा जो गौरव है, जो हमारा सम्मान है, जिसको घात प्रतिघात के साथ कुचला गया, दबाया गया, हमारी पहचान को नष्ट करने की कोशिश की गई, अब जाकर के जब सदियों के संघर्ष के बाद एक संकल्प लिया गया एक शपथ ली गई, उसके बाद संकल्प और शपथ से लेकर के सिद्धि तक का मार्ग तय किया गया और आज हम कह सकते हैं कि उसका फल हमें इस रूप में मिल रहा है। ये सफ़र कैसा रहा है और यहाँ तक का जो संघर्ष है और जो इस समय जिस बिंदु पर हम खड़े हैं, जहाँ से एक रास्ता जा रहा है उन्नीस सौ सैंतालीस, दो हज़ार सैंतालीस की तरफ, जिसके बारे में हमारे प्रधानमंत्री ने ये संकल्प लिया है, नया संकल्प लिया है कि हम विकसित भारत बनाएंगे दो हज़ार सैंतालीस तक, और उसके लिए क्या-क्या कदम उठाए जाने हैं, उस दिशा में हम बढ़ रहे हैं, आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ रहे हैं। नई पार्लियामेंट हमने बना दी है जो अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई और भेंट की गई या छोड़ी गई पार्लियामेंट थी, उसको हमने छोड़ दिया है, उसको भी धन्यवाद किया है। उसमें भी बैठ कर के बहुत सारे कानून बदले गए हैं, नए बनाए गए हैं, उसका भी अपना एक स्थान है, उसका कोई तिरस्कार नहीं है। लेकिन अपनी पार्लियामेंट, ऐसे बहुत सारे काम हो रहे हैं जो अब अपने हैं। भगवान राम का भव्य और दिव्य मंदिर भी अपना है। आज मेरे साथ बहुत ही खास मेहमान जुड़ रहे हैं। वैसे तो हम उनको जो बॉलीवुड फिल्में हैं, जो सीरियल्स हैं, जो भाषाई सिनेमा है, उसकी समीक्षा के लिए जानते हैं और जाने माने समीक्षक हैं, उनकी अपनी एक पहचान है। Pratik Borade, जिनका मैं व्यक्तिगत तौर पर भी बहुत सम्मान करता हूं, क्योंकि वो राष्ट्रवादी हैं और डंके की चोट पर बात कहने की क्षमता रखते हैं। तो ऐसे अवसर पर जरा हम उनसे चर्चा करेंगे कि ये जो क्षण है, इन क्षणों को वो कैसे देख रहे हैं, कैसे जी रहे हैं और इसके बाद आगे की उम्मीदें कैसी उनकी हैं। प्रतीक जी, बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस चर्चा के योग्य मुझे समझा, अपने चैनल पर बुलाया इस विषय पर चर्चा करने के लिए। और बाकी मेरी भावनाएं वो तो हर हिंदू पूरे विश्व भर में जहां पर भी है, वो उस उन, जो अंदर प्रसन्नता है, जो खुशी है, उसका शब्दों में वर्णन नहीं हो सकता। और मैं तो यही सोच रहा हूं कि पता नहीं पूर्व जन्म में कौन से पुण्य किए होंगे कि हम इतने सौभाग्यशाली है कि इस क्षण को, इस क्षण के हम साक्षी बन रहे हैं। इतिहास के सबसे दिव्य, सबसे भव्य ऐसी घटना के हम साक्षी बनने जा रहे हैं। विशेषतः पिछले 2000 वर्षों की इतिहास की ये सबसे भव्य एवं सबसे दिव्य और सबसे पावन ऐसी घटना 22 जनवरी को घटित होने जा रही है और जिसके हम साक्षी बन पा रहे हैं, बन, बनने जा रहे हैं। मतलब मुझे तो अपने आप की ही चिमटी काट कर <laughs> देखने का मन करता है कि क्या सच में ये हो रहा है और हम इस घटना को अपनी आंखों से देख पा रहे हैं। बहुत ही ज्यादा सौभाग्यशाली है हम सभी और शायद बहुत सारे मित्रों को इस बात का अंदाजा नहीं होगा कि हम क्या देखने जा रहे हैं और किस घटना के साक्षी बनने जा रहे हैं। और ये केवल भारत की दृष्टि से ही नहीं, पूरे विश्व के इतिहास की दृष्टि से भी, विशेषतः पिछले 2000 वर्षों के इतिहास की दृष्टि से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण घटना है। क्योंकि देखिए पिछले 2000 वर्षों का इतिहास कितना रक्तरंजित रहा है, ये किसी से भी छुपा नहीं है। किस प्रकार से विश्व की जितनी भी प्राचीन सभ्यताएं थी उन्हें कैसे नष्ट किया गया, उन्हें पेगन्स कहकर, आइडल वर्शिपर्स कहकर, डेविल वर्शिपर्स कहकर, सैटेनिक प्रैक्टिसेस को करने वाला कहकर, idol worshippers are the worst of the creatures ये कहकर, बुतपरस्त कहकर उनकी सभ्यताओं को नष्ट किया गया, उनकी सभ्यताओं का कल्चरल जेनोसाइड किया गया। ये पिछले 2000 वर्षों में विश्व में अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग सभ्यताओं के साथ में हुआ। और इन सभ्यताओं पर जब भी आक्रमण होता था तो एक सिस्टमेटिक पैटर्न हर जगह पर देखा गया। जैसे कि प्राचीन ग्रीक की जो सभ्यता थी, उदाहरण अगर मुझे देना हो तो मैंने हमारे चैनल पर अगोरा नाम की एक फिल्म का रिव्यू किया था। जिन मित्रों ने उस फिल्म को नहीं देखा, मैं तो सबको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि अगोरा इस फिल्म को आप अवश्य देखना, किस प्रकार से प्राचीन ग्रीक की सभ्यता को नष्ट किया गया था। अब मैं उसका उदाहरण यहाँ पर क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि देखिए जितनी भी विश्व की प्राचीन सभ्यताएं थी, पिछले 2000 वर्षों में एक सनातन हिंदू संस्कृति को छोड़कर बाकी सभ्यताओं को नष्ट किया गया, ये तो हम जानते हैं, परंतु कैसे उन्हें नष्ट किया गया, क्या पैटर्न था? तो एक सिमिलर पैटर्न हमें सब जगह पर देखने को मिलता है कि जिस भी सभ्यता पर आक्रमण होता था, सर्वप्रथम उस सभ्यता के जो प्रमुख पूजा स्थल होते थे, जो टेम्पल्स होते थे उन एंशिएंट कल्चर्स के, उनको टारगेट किया जाता था। छोटे मोटे जो टेम्पल्स होते थे, मूर्तियां होती थी, उन्हें तो तोड़ा जाता था, परंतु जो प्रमुख मंदिर होते थे, टेम्पल्स होते थे उन एंशिएंट कल्चर्स के, उनको कन्वर्ट किया जाता था। जो भी आक्रमणकारी होते थे वे अपनी रिलीजियस फेथ में उन टेम्पल्स को कन्वर्ट करते थे। और ये विश्व में सभी जगह पर आप प्राचीन सभ्यताओं के अलग-अलग क्षेत्र के इतिहास पढ़कर देख लीजिए, आपको हर जगह पर देखने को मिलेगा। जैसे कि मैंने अभी अगोरा फिल्म का उदाहरण दिया, प्राचीन ग्रीक सभ्यता थी, वहां की एक महान महिला दार्शनिक हाइपेशिया, उसको नग्न करके मारा गया था मिशनरीज के द्वारा। और उसे कहां पर मारा गया था ये बात सबसे ध्यान देने योग्य है। उस जगह का नाम है कैसरियन, जो प्राचीन ग्रीक की जो एंशिएंट कल्चर था, जिसे पेगन सभ्यता कहा जाता था, उनका एंशिएंट टेम्पल था वो। और उनके ही एंशिएंट टेम्पल में वहां की ही महान दार्शनिक हाइपेशिया को नग्न करके पत्थरों से कुचल कुचल कर मारा गया था।
और बाद में उस एंशिएंट ग्रीक के प्राचीन टेंपल को चर्च में कन्वर्ट किया गया था। और ये लिखित इतिहास है, कोई भी सिंपल विकिपीडिया पर जाकर भी हाइपेशिया की इतिहास को पढ़ सकता है। और ये केवल प्राचीन ग्रीक में हुआ ऐसी बात नहीं, वहां पर तो उनकी जो लाइब्रेरी थी उसे भी जलाया गया जलाया गया था, उसके भी अवशेष आज भी हमें देखने को मिलते हैं। वो सारे फोटोज वगैरह भी मैंने जब अगोरा का रिव्यू किया था तब मैंने वो सारे फोटोज वगैरह दिखाए हुए हैं। तो एंशिएंट ग्रीक में भी हुआ, अलग अलग जगह पर, टर्की में भी हमने देखा था कि प्राचीन जो भी एंशिएंट कल्चर के जो जो कन्वर्ट किस प्रकार से किया जाता था आक्रमणकारियों के द्वारा, ये सब हमने देखा हुआ है विश्व में अलग अलग जगह पर। तो यही भारत पर भी जब विदेशी आक्रांताओं के आक्रमण हुए, वो चाहे पोर्तुगीज हो, डच हो, मुगल हो, अफगान हो, तुर्की हो, उनके द्वारा भी भारत पर आक्रमण करने के बाद में सबसे पहले भारत के मंदिरों को ही टारगेट किया गया था। भारतीय सभ्यता का कल्चरल जेनोसाइड करने के लिए अनगिनत हत्या, लूट, बलात्कार किए गए। और पोर्तुगीजों के द्वारा तो कितने सैकड़ों सैकड़ों मंदिरों को गोवा में, जो गोवा इंक्विजिशन का कालखंड था ढाई सौ वर्षों से भी अधिक समय का, कितने मंदिरों को तोड़ा गया। सेंट जेवियर का वक्तव्य आज भी हम पढ़ सकते हैं कि उसने कहा कि मुझे कितनी प्रसन्नता हुई है इन मंदिरों को टूटा हुआ देखकर, ये आज भी हम पढ़ते हैं। और इंक्विजिशन का तो पूरे विश्व भर में इतिहास रहा है, अलग अलग जगहों पर इंक्विजिशन का अर्थ होता है कि रोमन कैथोलिक चर्च के द्वारा बनाया गया एक ऐसा संगठन जो ऐसे लोगों को ढूंढता है जो चर्च की मान्यताओं में विश्वास नहीं रखते और उनको पकड़कर जिंदा जलाया जाता है। और ये गोवा इंक्विजिशन के समय भी भारत में हुआ। तो इस प्रकार से प्राचीन सभ्यताओं को, उनके मंदिरों को नष्ट किया गया। पर भारत में जब विदेशी आक्रांताओं ने आक्रमण किया ना, तो उनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये थी कि यहाँ पर जो सनातन संस्कृति को फॉलो करते हैं ना, उनका कोई एक प्रमुख टेम्पल नहीं था। छोटे मोटे मंदिरों को तो उन्होंने बहुत सारे लाखों लाखों मंदिर तोड़े विदेशी आक्रांताओं ने, पर कोई एक प्रमुख टेम्पल नहीं था। अलग अलग बहुत सारी प्रमुख मंदिर भारत में देखने को मिले, पर फिर भी उन्होंने चार प्रमुख मंदिरों को बार बार टारगेट किया। सोमनाथ का मंदिर, काशी विश्वनाथ का मंदिर, मथुरा का मंदिर और अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि का मंदिर। इन चार प्रमुख मंदिरों को उन्होंने सिस्टम समझकर उनको बार बार उन पर आक्रमण किए और भारत के लाखों लाखों साधुओं ने, संतों ने, वीरों ने, वीरांगनाओं ने उन मंदिरों की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। और देखा, सोमनाथ मंदिर को तो हमने स्वतंत्र भारत के इतिहास में ही उसका जीर्णोद्धार होते हुए देखा और उसके बाद में अभी अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि पर हम जो प्राण प्रतिष्ठा समारोह देखने जा रहे हैं दो दिनों के बाद में 22 जनवरी को, ये कितनी बड़ी घटना है इसकी अभी हमें कल्पना नहीं है। केवल भारत की दृष्टि से ही नहीं, जिन लाखों साधु संतों वीरों वीरांगनाओं ने अपने प्राणों की आहुति दी उन्हें तो ये श्रद्धांजलि है ही, परंतु विश्व के इतिहास में से की दृष्टि से भी अगर आप देखेंगे तो पिछले 2000 वर्षों में जिन एंशिएंट कल्चर्स को नष्ट किया गया, उनके प्राचीन मंदिरों को जो तोड़ा गया, उन्हें पेगन्स कहकर, आइडल वर्शिपर्स कहकर, डेविल वर्शिपर्स कहकर, बुत परस्त कहकर, तो उन्हें भी एक प्रकार से ये श्रद्धांजलि है, उन्हें भी एक प्रकार से ये ट्रिब्यूट है इस मंदिर का पुनर्निर्माण होना।
तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन है। अभी उत्तरायण काल का काल हम देख रहे हैं, पंद्रह, चौदह, पंद्रह जनवरी के बाद में भगवान सूर्य नारायण उत्तरायण में उत्तर दिशा की ओर जाते हैं। तो उसी प्रकार से हम ये सनातन वैदिक हिंदू संस्कृति का उत्तरायण कालखंड इसके बाद हम देखने वाले हैं, जहां पर एक प्रकार से पुनर्जागरण हम कह सकते हैं, सांस्कृतिक पुनर्जागरण भारतीय सभ्यता का, और बहुत बड़ी घटना है। केवल भारत की दृष्टि से ही नहीं तो पूरे विश्व के इतिहास की दृष्टि से भी ये बहुत बहुत बड़ी घटना है।
प्रतीक जी, हम लोग भूलने के आदी हैं, हम स्मृति दोष के शिकार हैं, खास तौर से भारतीय। लाल किले से हमारे प्रधानमंत्री क्या-क्या बोलते हैं, हम ये 16 अगस्त को ही भूल जाते हैं आमतौर पर। 2-4 दिन चर्चाएं होती हैं, स्टूडियो में बैठ कर के गाली गलौच होती है और एक अजीब सी हमने बीमारी पाल ली है, जो हमारे नायक हैं, एक्चुअल में नायक हैं, उनको हम खलनायक बनाने पर आमादा हो जाते हैं और जो वाकई रियल हीरो हैं उनको हम नहीं पूजते हैं, जो नकली कथाओं पर अभिनय करते हैं उनको हम असली हीरो मान लेते हैं। बहरहाल मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता आज। मैं ये कहना चाहता हूं कि लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बात कही थी और याद आ जाएगी दर्शकों को। उन्होंने कहा था कि आज इस कालखंड में हम जो करेंगे वो अगले 1000 वर्ष तक के भारत का रूप और स्वरूप तय करेगा। 1000 साल की सोच करके वो चल रहे हैं और उस दिशा में स्टेप भी उठा रहे हैं, बहुत ठोस पहल कर रहे हैं। अभी नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया है कि 2024 से लेकर के अब तक इन साढ़े नौ पौने दस वर्ष में ही 25 करोड़ की आबादी गरीबी की रेखा से ऊपर आ गई है। मैं यहाँ एक पत्रकार के नाते बैठा हूँ, एक विचारक के, एक लेखक के तौर पर बैठा हूँ। मेरी भी कुछ पुस्तकें आई हैं, कई अखबारों में संपादक रहा हूँ। मैं केवल तथ्य के आधार पर इस सरकार और इस प्रधानमंत्री की प्रशंसा करता हूँ और समर्थन करता हूँ, लेकिन हम देख रहे हैं इस शुभ अवसर पर भी जब हमें गौरवान्वित होना चाहिए था, जब हमारा आत्मविश्वास बहाल किया जा रहा है, जिस हमारे सम्मान को, गौरव को, जिस सांस्कृतिक विरासत को, जिस हमारी पहचान को सदियों तक दबाने की कोशिश की गई, अकेले औरंगजेब के समय 1000 मंदिरों को तोड़ा गया था और उन पर मस्जिदें शामिल की गई थी।
उससे भी ज्यादा अधिक।
इसका मतलब ये है कि मंदिर केवल मंदिर नहीं होता है, मंदिर जो है वो एक बहुत बड़े समुदाय को
रिप्रेजेंट करता है।
रिप्रेजेंट भी करता है और कल्चरली, सोशली, इकोनॉमिकली उनको समृद्ध करता है। और अगर वो राह भटकने की कोशिश करते हैं तो उनको जोड़ता है, उनको सही राह दिखाता है। तो हमारी संस्कृति पर, हमारी संस्कृति के मूल पर प्रहार किया गया है, बार-बार आघात किया गया है। ऐसे समय भी राजनीति की जा रही है और कुछ शंकराचार्य भी बयानबाजी कर रहे हैं। जि-, जिनको धर्म का पालन करना चाहिए वो धर्म का पालन नहीं कर, करते हुए दिखाई दे रहे, और जो राजनीति में होते हुए भी धर्म का पालन कर रहे हैं उनकी आलोचना हो रही है।
सर भारतीय संस्कृति में कभी भी किसी पद प्रतिष्ठा की अपेक्षा ज्ञान का सर्वोच्च स्थान रहा है। हमें इतिहास में ऐसी बहुत सारी घटनाएँ देखने को मिल जाएँगी जहाँ पर बड़े-बड़े विद्वान, बड़े-बड़े जो वेदों के ज्ञाता भी रहे हैं, उन्हें भी किसी सामान्य से व्यक्ति ने शास्त्रार्थ में परास्त किया हुआ है। ऐसी बहुत सारी घटनाएँ हमें इतिहास में देखने को मिलती है। अष्टावक्र मुनि का ही हम अगर उनके जीवन को अगर हम देखें तो राजा जनक के दरबार में बहुत बड़े-बड़े पंडित और वेदों के ज्ञाता शास्त्रार्थ उनके बीच में चल रहा था। अष्टावक्र मुनि के पिता भी वहाँ पर शास्त्रार्थ करने के लिए गए थे, पर वे जब वापस नहीं आए तो अपने पिता को छुड़ाने के लिए अष्टावक्र मुनि राजा जनक के दरबार में गए थे। परंतु उनका कृष्ण वर्ण और आठ जगह से मुड़ा हुआ शरीर देखकर वो उस सभा में बैठे हुए बड़े-बड़े जो विद्वान थे, जो शास्त्रार्थ करने के लिए वहाँ पर आए हुए थे, वे सभी हंसने लगे अष्टावक्र मुनि पर। तो अष्टावक्र मुनि वहाँ पर उनसे भी ज़ोर से हंसने हंसने लगे। तो राजा जनक ने उनसे पूछा था कि मुनिवर, हाँ, ये सब क्यों हंस रहे तो मैं समझ पा रहा हूँ, पर आप इन सब पर क्यों हंस रहे, आप क्यों हंस रहे हैं? तो अष्टावक्र मुनि ने कहा कि ये तो मेरे केवल बाहरी चमड़ी को केवल ये देख रहे हैं, चर्म को केवल देख रहे हैं, पर मेरी जो जो आत्म तत्व है, जो चर अचर में व्याप्त है, उसे ये नहीं देख पा रहे। तो भारतीय संस्कृति में किसी पद पर कोई बाहर से किसके पास कितना ज्ञान है, कोई विद्वान है, उस बात का महत्व नहीं है। जो अपने आत्म तत्व में जगे हुए महापुरुष है, वो भले ही किसी वृक्ष के नीचे, किसी कुटिया में ही रहने वाले क्यों ना हो, उस ज्ञान का महत्व सर्वाधिक होता है। तो ठीक है, आ, सभी जो पद है उनका हम बिल्कुल सम्मान करते हैं, परंतु आ, ऐसा नहीं, हमारे लिए जो ज्ञान है, जो आत्मिक स्थिति है, किसी की श्रद्धा कितनी है, भक्ति कितनी है, ज्ञान में पहुँच कितनी है, क्या वो अपने आत्म तत्व में स्थित है या नहीं, ये बात हमारे लिए सबसे ज्यादा मायने रखनी चाहिए। मैं तो इस बात में विश्वास रखता हूँ। और बाकी आपने जो कहा कि इतना दिव्य भव्य इतिहास का सबसे बड़ा हमें गौरवान्वित करने वाला ऐसा क्षण इस समय भी जो राजनीति हो रही है या इसका महत्व जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं, तो उनसे हमें अपेक्षा भी करना मुझे लगता है कि सही नहीं है। जो राजनीति कर रहे हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, बाकी लोग, क्योंकि उनके अनुसार तो ये तो ब्राह्मणिकल पेट्रियार्की है, इसे तो उन्हें उखाड़ फेंकना है। <laughs> अंग्रेजों ने उन्हें यही घुट्टी पिलाई थी और वामपंथी इतिहासकारों ने स्वतंत्रता के बाद में उसी के अनुसार इतिहास भी लिखा। पाठ्यपुस्तकों में भी हमें यही अधिकतर हम जान हमारी संस्कृति को टारगेट करने के उद्देश्य से ऐसे गलत इतिहास को हम पढ़ते आए हैं। तो वो तो इस मंदिर का, हमारी सभ्यता का, हमारे कल्चर का सम्मान करेंगे, उनसे तो ये अपेक्षा करनी ही नहीं चाहिए। ठीक है, वो तो विरोध करेंगे ही, क्योंकि उनका दृष्टिकोण ही हमारी सभ्यता की तरफ, संस्कृति की तरफ देखने का वैसा ही है। और बाकी अन्य भी कई लोग जो इस के महत्व को समझ नहीं पा रहे हैं, इसके पीछे भी मैं तो हमारे देश के कला और साहित्य के क्षेत्र का भी एक बहुत बड़ा हाथ मानूंगा। भले आज हम बॉलीवुड पर चर्चा नहीं कर रहे, पर फिर भी बॉलीवुड का फिर से मैं उल्लेख करना चाहूंगा यहाँ पर कि उनका भी इसमें नैरेटिव बनाने में बहुत बड़ा हाथ रहा है। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को विवादित ढांचे का जब विध्वंस हुआ, उसके बाद में आप देख लीजिए पिछले दो दशकों से भी अधिक समय में बॉलीवुड ने कई सारी ऐसी फिल्में बनाई, वेब सीरीज बनाई, जिनमें जो विवादित ढांचे के विध्वंस को भारत के सबसे बड़े कलंक के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया। अभी हाल ही के समय की कुछ फिल्मों या सीरीज के उदाहरण दूं तो सेक्रेड गेम्स में भी वो एक सीन आपने देखा होगा, या फिर लाल सिंह चड्ढा में भी आमिर खान की जो आई थी उसमें भी वो एक सीन दिखाया गया था, या और भी आ, कई सारी फिल्मों में या हाल ही में कुछ वेब सीरीज वगैरह उनमें हमने देखा हुआ है कि विवादित ढांचे के विध्वंस को भारत के ऊपर सबसे बड़े कलंक के रूप में ये इकोसिस्टम बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स हमेशा से प्रस्तुत करते आए हैं। परंतु सबसे बड़ा कलंक हमें क्या सही मायने में अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा कलंक तो वो है कि विदेशी आक्रांताओं के द्वारा श्री राम मंदिर को तोड़ा जाना, हमारे देश के हजारों हजारों लाखों लाखों मंदिरों को विदेशी आक्रांताओं ने जो तोड़ा, वो सही मायने में सबसे बड़ा कलंक है। परंतु उसके बारे में तो उल्लेख भी कभी बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स नहीं करेंगे, किसी फिल्म में एक छोटा सा डायलॉग भी उसको लेकर के नहीं डालेंगे, उसका उल्लेख करना तो छोड़िए, उल्टा उन्हीं विदेशी आक्रांताओं का महिमा मंडन करने वाला ढेर सारा कंटेंट हमारे देश के फिल्म मेकर्स ने बनाया हुआ है। बाबर जिसने श्री राम मंदिर को तोड़ा, उसका ही महिमा मंडन करने वाली द एम्पायर जैसी वेब सीरीज अभी ढाई वर्ष पहले ही बनी हुई है, वो भी बहुत अच्छे खासे बजट के साथ में। डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर अभी भी वो अवेलेबल है, द एम्पायर जैसी वेब सीरीज जिसमें बाबर का महिमा मंडन किया गया है। और उस वेब सीरीज को बॉलीवुड के कई सारे बड़े-बड़े main stream actors, film makers promote कर रहे थे। अभी ढाई वर्ष पहले की बात है, ऋतिक रोशन ने भी उसको प्रमोट किया था। यही नहीं, कबीर खान जो बॉलीवुड के सबसे मेन स्ट्रीम फिल्म मेकर्स में से एक आते हैं, उन्होंने तो द एम्पायर के रिलीज होने से पहले कहा था कि भाई मुगल तो भारत के असली नेशन बिल्डर्स है, भारत के असली राष्ट्र निर्माता है।
और बॉलीवुड में से किसी ने कबीर खान के उस वक्तव्य का विरोध तक नहीं किया। तो ये तो इस इंडस्ट्री की मानसिकता है। और इन्होंने अपने फ़िल्मों के माध्यम से हमारे देश की युवा पीढ़ी के मन में यही नैरेटिव डाला गया, डाला हुआ है हमेशा से। और इससे भी एक स्टेप आगे जाकर के आनंद पटवर्धन जैसे वामपंथी फ़िल्म मेकर्स की राम के नाम जैसी जो डॉक्यूमेंट्रीज है, वो हमारे देश के फ़िल्म इंस्टीट्यूट्स में स्टडी के रूप में पढ़ाई जाती है, बच्चों को दिखाया जाता है, उस पर स्टडी करने के लिए कहा जाता है, सिलेबस के रूप में उसको दिखाया जाता है। जिस राम के नाम डॉक्यूमेंट्री को कुणाल कामरा जैसे स्टैंड अप कॉमेडियन अपने यूट्यूब चैनल पर डालता है और उसके नीचे पिंड कमेंट में लिखता है कि अगर इस डॉक्यूमेंट्री को देखकर आपके सेंटिमेंट्स हर्ट हो रहे हैं तो आपको अपने सेंटिमेंट्स पर काम करना चाहिए। और आप कल सोचिए कि राम के नाम जैसी डॉक्यूमेंट्री का फ़िल्म इंस्टीट्यूट में पढ़ाए जाने का क्या कनेक्शन है, क्यों उसे पढ़ाया गया था? हाँ, वो डॉक्यूमेंट्री भी इसी बाब जो विवादित ढांचे का विध्वंस था उसी के ऊपर वो डॉक्यूमेंट्री आनंद पटवर्धन ने बनाई थी। क्यों उसे हमारे देश के बच्चों को पढ़ाया जाता है फ़िल्म इंस्टीट्यूट्स में? अब सोचिए ऐसी चीजें, ऐसे कंटेंट को देख कर स्टडी करके जो लोग फ़िल्म मेकर बनते हैं वो क्या फ़िल्में बनाएँगे, क्या कंटेंट बनाएँगे? और इसी कारण से फिर उनकी फ़िल्मों में कंटेंट में हम यही देखते हैं कि किसी ने भगवा गमछा ओढ़ा हुआ है, तिलक लगाया हुआ है या रुद्राक्ष की माला पहनी हुई है तो वो विलन है। यही एक चित्र उन्होंने हमेशा से बॉलीवुड के फ़िल्म मेकर्स ने बनाया हुआ है। तो ये नैरेटिव बनाने में बॉलीवुड का भी सबसे बड़ा हाथ रहा है, ऐसा मेरा तो कम से कम मानना है। और ये बात केवल यहीं पर नहीं रुकती है। अ, मैं पूछना चाहूँगा कि रामनवमी पर, श्री रामनवमी पर क्या आपने कभी देखा कि बॉलीवुड के किसी भी मेन स्ट्रीम एक्टर ने या डायरेक्टर ने कभी शुभकामनाएँ दी हो? मुझे याद नहीं आ रहा। मतलब हो सकता है कि पिछले 2-3 वर्षों में देश में जो राष्ट्रवाद की लहर है, उसके बाद पिछले 2-3 वर्षों में शायद किसी ने दी होगी, वो भी मैंने नहीं देखा। पर आप अगर 3-4 वर्ष पहले चले जाएँगे तो मुझे नहीं लगता कि किसी एक ने भी श्री रामनवमी पर कभी शुभकामनाएँ दी होगी। रामनवमी छोड़िए, दीपावली भी ये कैसे मनाते हैं? दीपावली पर हमारी जो रीति रिवाज है, परंपराएँ हैं, उनको ये फॉलो करते हुए कभी दीपावली मनाते हैं, ऐसे मैंने तो नहीं देखा। उल्टा ये कुछ बैश, दिवाली बैश पार्टी मनाते हैं, हाँ? और उसमें चित्र विचित्र अजीब से कपड़े पहनकर वो दिवाली बैश पार्टी में जाते हैं। उसके बड़े, उनकी पूरा इकोसिस्टम उन फ़ोटोज़ को, उन वीडियोज़ को प्रमोट करता है। तो इनको रामनवमी पर तो ये कभी उनके हमारे रीति रिवाज, परंपराएँ, त्योहार, इसके बारे में तो उनको पता ही नहीं है। पर इसी के अगेंस्ट आप देख लीजिए क्रिसमस पर पूरा वो उसके ट्रेडिशंस क्या है, घर में उसकी कैसे सजावट करनी है, और पूरा लाल टोपी पहनकर या वो बारह सिंगे वाली टोपी पहनकर पूरा प्रॉपर फोटोशूट करके फ़ोटोज़ डालेंगे, वीडियोस डालेंगे। वहाँ पर उनको सारे ट्रेडिशंस पता होते हैं। अच्छी बात है, उनको मनाना है, खुलकर मनाए। परंतु क्या दीपावली पर कभी ये कोई ट्रेडिशंस फॉलो करते हैं? क्या इन्हें वसुबारस, धनतेरस, नरक चतुर्दशी, लक्ष्मी पूजन, भाई दूज, इनके नाम भी पता है या इन पर क्या परंपरा होती है ये भी पता है? नहीं। तो ये मेरे अनुसार तो अधिकतर हमारे रूट से, कल्चर से जो युवा दूर गए हैं, इसमें सबसे बड़ा हाथ एक तो फ़िल्म इंडस्ट्री का भी रहा है।
जब आपको पिछले दिनों पता लगा कि अमिताभ बच्चन ने अयोध्या में सरयू के लगभग तट के आसपास ही भूमि खरीदी है और वहाँ पर वो कोई कॉम्प्लेक्स बनाने जा रहे हैं, आपकी भीतर की एक प्रतिक्रिया क्या थी? या इधर जो हम देख रहे हैं, ये भी सवाल मैं आपसे पूछने वाला था कि जो 22 जनवरी को आमंत्रित हैं बॉलीवुड से, उसमें कई ऐसे नाम हैं, कई ऐसे चेहरे हैं जो कंट्रोवर्शियल भी रहे हैं, या पहले उनकी पहचान कुछ और थी, आजकल बदलती हुई इस हवा में, राम लहर में या मोदी की लहर में वो थोड़े से बदले-बदले मेरे सरकार नजर आ रहे हैं। ऐसे लोग भी आमंत्रितों की सूची में है। कोई क्राइटेरिया होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए जब आप किसी क्षेत्र विशेष के लोगों को इस तरह के आयोजन में बुलाएँ?
अ, सबसे पहले तो अमिताभ बच्चन जी ने जो ज़मीन वहाँ पर खरीदी है, मेरे अनुसार तो मैं जितना समझता हूँ बॉलीवुड के अधिकतर जो लोग हैं वो बहुत ही बिजनेस माइंडेड, मनी माइंडेड होते हैं। अब उसके पीछे भी वही उद्देश्य मेरा तो कम से कम लगता है। अब किस बिल्डर ने उन्हें क्यों ज़मीन दी, उस बिल्डर का उसके पीछे क्या उद्देश्य था, वहाँ पर ज़मीन के भाव उससे कैसे उछलेंगे वगैरह, मतलब वो तो एक अलग विषय है, बहुत सारे उसमें अलग-अलग पहलू हो सकते हैं। अब हमें उसके बारे में पता नहीं तो मैं तो कुछ कह नहीं पाऊंगा, पर जो मेरा अंदाजा है वो मैंने केवल वहां पर बताया। तो बॉलीवुड के लोगों का जो बस मनी माइंडेड लोग हैं, तो मैं उसी दृष्टि से उस न्यूज़ की तरफ देखता हूँ। दूसरा, जिन्हें आमंत्रित किया गया है, देखिए अगर सच में हृदय से कोई परिवर्तन हुआ है किसी का तो सबका स्वागत है, क्योंकि सबको बदलने का जीवन में अधिकार है। ऐसा तो नहीं है कि हम बिल्कुल बदल, हमें इतिहास में भी हम कई सारे ऐसे संतों के बारे में पढ़ते हैं जो पहले के जीवन में कुछ अन्य थे, परंतु और इवन कुछ संतों का इतिहास तो हम ऐसा भी पढ़ते हैं जिन्होंने कई ऋषियों को ही उनकी निंदा की थी, ऋषियों की संतों के निंदक थे, वे ही बाद में उन संतों के सबसे बड़े सत्शिष्य के रूप में उभर कर सामने आए हैं। ऐसा भी हमें इतिहास में बहुत सारे पढ़ने को मिलता है। अब बॉलीवुड में सच में किसी का हृदय परिवर्तन हुआ है नहीं हुआ है ये तो उनकी अंतरात्मा जाने। <laughs> बाकी ठीक है, बुलाने का उनको आमंत्रण भेजा गया है, अब वो आएंगे नहीं आएंगे ये उनके ऊपर है। मेरे अनुसार तो आएंगे भी, क्योंकि अभी इतनी जो पूरे देश भर में एक राष्ट्रवाद की लहर है, तो उसके विरुद्ध तो विपरीत तो वो जाएंगे नहीं। परंतु मुझे नहीं लगता कि बॉलीवुड के अधिकतर जो लोग हैं उनमें कोई परिवर्तन ऐसा आया होगा। हाँ, कुछ-कुछ लोग बिल्कुल बदले हैं, वो पहले के समय में उनके कुछ अलग विचार थे, अभी के समय में अलग है, और वो खुलकर इन बातों को बताते भी है, खुलकर कहते भी कि भाई हम पहले कम्युनिस्ट थे, अभी हमारे विचार बदले, तो अच्छी बात है, उनका स्वागत ही है। सबको अपने विचार बदलने का बिल्कुल बदलना ही चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि अभी भी जो वामपंथी विचारधारा से वो भी अपने विचार बदले, वो भी प्रभु श्री रामचंद्र जी की भक्ति करे। बाकी तो आमंत्रण ठीक है, उनको कुछ एक न्योता देना था, बस उस उद्देश्य से उनको दिया गया है, बाकी तो उनकी अंतरात्मा जाने।
आखिर में मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि इस देश में <clears throat> एक जमात है और बड़ी जमात है, जो सबसे ज़्यादा हल्ला भी काटती है। इस जमात ने प्रभु राम को भी सांप्रदायिक बताने की हिमाकत की है। जो प्रभु राम के प्रति आसक्त हैं, आस्थावान हैं, उनको भी अपमान उड़ाकर, अपमान करके उनका मजाक उड़ाने की कोशिशें हुई हैं। कोटि-कोटि हिंदुओं का भी अपमान किया गया है, बल्कि खुद को हिंदू बताने में भी बहुत सारे लोगों को शर्म महसूस होती रही है। और ये वो लोग हैं जो खुद को सेकुलर कहते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान में, जब बांग्लादेश में, जब कनाडा में हिंदू मंदिरों पर घात प्रतिघात किए जाते हैं, उनको तोड़ा जाता है, पूजा पंडालों पर आक्रमण किए जाते हैं, तो ये आपराधिक चुप्पी साध लेते हैं। क्या कहेंगे इस जमात के बारे में?
सर, वैसे तो अभी इतना परिवर्तन आ गया है, मैं अगर बताऊं तो मैं तो बहुत लंबे समय से सोशल मीडिया से जुड़ा हुआ हूं। लगभग अ, 2011 के अंत से 2012 से ही फेसबुक पर भी मेरा पेज रहा है और बाद में यूट्यूब पर भी अ, 2015 के अंत में 2016 से मैं आ गया था। तो मैं इतना अवश्य कह सकता हूँ कि आज से सात छः सात वर्ष पहले अगर हम जाएं ना, तो लोग जय श्री राम कहने से भी हिचकिचाते थे, नहीं कहते थे लोग। मतलब अपने आ, कोई तुरंत सांप्रदायिक होने का टैग लगा देगा, ये डर अंदर रहता था। और मैं खुद भी जब जय श्री राम अपने वीडियो के अंत में वो कहता था, तो आज से बस छह वर्ष पहले का समय है, लोग तुरंत ऐसे ऐसे कमेंट्स नीचे आते थे ना कि तुम तो हेट स्प्रेड कर रहे हो, तुम तो सांप्रदायिक हो, मतलब राम, प्रभु श्री रामचंद्र जी का नाम लेना ही आप हेट स्प्रेड हो कर रहे हैं, ये सर्टिफिकेट आपके माथे पर लग जाता था। ये समय था। परंतु आज देख लीजिए पूरा देश राममय हो गया है। और सोचिए उन लोगों के छाती पर कैसे सांप लौट रहे होंगे आज, <laughs> जो पांच छह वर्ष पहले तक राम नाम लेने तक नहीं देते थे, आज उनके अंदर क्या अवस्था होगी। मुझे तो बेचारों पर दया आ रही है। और आने वाले समय में तो और भी बहुत सारा परिवर्तन हमें देखने को मिलेगा। पर अभी मैं एक को कुछ और उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि दूरदर्शन पर मैं उनका नाम भूल रहा हूं, जो गायिका है, उनका एक इंटरव्यू आया था, देखिए आपको नाम अगर याद हो, उन्होंने कहा था कि उन्होंने एक गीत में केवल प्रभु श्री रामचंद्र जी का जन्म अयोध्या में हुआ है, ये उस गीत के बोल थे, वो उन्होंने केवल वो गीत गाने को शुरुआत की थी तो उसका प्रसारण रोक दिया गया था। मुझे, मैं उनका नाम भूल रहा हूं, मैंने अपने वीडियो में बताया था। तो वो इंटरव्यू, ऐसा समय भी देश ने देखा हुआ है कि आप नेशनल ब्रॉडकास्टर पर ये नहीं कह सकते कि राम जी का जन्म अयोध्या में हुआ है, वो समय भी देश ने देखा हुआ है। और आज हम देख रहे हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र जी का भव्य मंदिर बन रहा है, राम जी का अस्तित्व जो नकारते थे, नेशनल ब्रॉडकास्टर पर राम जी का जन्म अयोध्या में हुआ है, ये तक जो नहीं कहने देते थे, वहाँ से लेकर के आज हम यहाँ तक आए हैं। और जो लोग डराने का प्रयास करते थे ना कि भाई ये हो जाएगा, वो हो जाएगा वगैरह-वगैरह, मतलब वो तो चाहते थे कि ऐसा कुछ हो, परंतु ना, जो भी है बहुत ही बढ़िया तरीके से जो आयोजन हो रहा है प्रसन्नता के साथ में, बहुत बड़ी बात है। ये तो किसी ने भी इमेजिन नहीं किया होगा जो आज हम अपनी आँखों से देख रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि आज से 2-3 वर्ष, 3-4 वर्ष पहले तक किसी ने ये सोचा भी होगा कि ऐसा हम कुछ अपने जीवन में देख पाएँगे।
प्रतीक जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार आपका। OCN network के लिए आपने समय निकाला है। जय श्री राम।
जय श्री राम सर, धन्यवाद।